स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो है Class 1 के बच्चों के लिए। आज मैं पढ़ाऊंगी अध्याय नौ, चैप्टर नंबर नाइन, AAe ki matra. तो देखते हैं AAe ki matra किसे कहते हैं। तो AAe ki matra का प्रयोग व्यंजन के ऊपर इस ऐ रूप में किया जाता है और इसे पढ़ा बाद में जाता है। मतलब इसे हमें जब भी इसे इसका प्रयोग करते हैं AAe ki matra को, तो हमेशा व्यंजन के ऊपर इसे इस मात्रा को लगाते हैं और इसे जब पढ़ते हैं तो हमें बाद में पढ़ते हैं। जैसे देखकर और पढ़कर समझिए। जैसे पा प्लस ऐ, तो हमारा जाके वो पा के ऊपर मात्रा लगाना तो हो गया पा हमारा व्यंजन हो गया। अब मात्रा हमारा ऐ की मात्रा, तो पढ़ेंगे जब इसे पै, तो मतलब पा पहले आ रहा है और ऐ की मात्रा बाद में आ रहा है। उसी तरह इसमें इसी, इसी प्रकार इसे कहा गया है कि व्यंजन के ऊपर लगाते हैं, पढ़ते इसे बाद में है। उसी तरह सा प्लस ऐ सै, गा प्लस ऐ गए, भा प्लस ऐ भय। उसी तरह है चित्र देखकर समझिए और पढ़िए। माँ प्लस ऐ की मात्रा प्लस ना मैना, पा प्लस ऐ की मात्रा प्लस रा पैर, था प्लस ऐ की मात्रा प्लस ला में आ की मात्रा थैला, सा प्लस ऐ की मात्रा प्लस ना में छोटी की मात्रा नी प्लस का सैनिक, माँ प्लस ऐ की मात्रा प्लस दा में आ की मात्रा प्लस ना मैदान, खा प्लस पा प्लस रा प्लस ऐ की मात्रा प्लस ला खपरैल। उसी तरह है ऐ की मात्रा वाले कुछ और शब्द पढ़िए, मतलब इसमें सारे ऐ की मात्रा दिए हुए हैं, सारे को रीड करना है। अब देखते हैं ऐ से आरंभ होने वाले शब्द, मतलब ऐ शब्द से स्टार्ट होने वाले शब्द। अब इसमें पढ़कर अंतर जानिए। इसमें ए, ए की मात्रा भी दिया और ऐ की मात्रा भी दी है, तो इसमें आपको अंतर समझना है कि किसे ए की मात्रा कहते हैं और इसे किसे ऐ की मात्रा कहते हैं। पढ़िए, इस सारे को रीड करना है। इसमें आपका ए की मात्रा भी है, बड़ी ई की मात्रा भी, आ की मात्रा भी है और छोटी ई की मात्रा भी है और ए की मात्रा भी है। तो इसमें आपको डिफरेंस समझना, कौन ए की मात्रा, कौन आ की मात्रा है, कौन छोटी ई की मात्रा, कौन बड़ी ई की मात्रा। किसे बोलने में ज़्यादा समय लगता है, किसे बोलने में कम समय लगता है। इससे आपका क्या होगा कि आपका सारा जो रीडिंग है वो आपका ईजी हो जाएगा।